बिग बॉस में लोगों का दिल जीतने वाली घर घर की बहू रिश्तों को समझने वाली अंकिता लोखंडे को मिल गई बहुत बड़ी सफलता। आ रही है एक ऐसी फिल्म जो तोड़ देगी बॉक्स ऑफिस का सारा रिकॉर्ड। देखते रह गए मुनव्वर फारूकी, मन्नारा को भी नहीं लगी खबर, आयशा खान को भी किसी ने नहीं पूछा। इधर बिग बॉस से निकलते ही अंकिता लोखंडे ने कर ली ऐसी फिल्म साइन, पीछे छूट गई बड़ी से बड़ी अभिनेत्रियां। टीवी सीरियल्स के बाद अब बड़े पर्दे पर अपने कातिलाना अदाएं दिखाएंगी अंकिता लोखंडे। ठुमके से लगेगी आग, कमर मटकाने का ले रही इतने करोड़ रुपए। कटरीना और दीपिका भी रह गई पीछे। घर घर में अपने रिश्तों से प्रसिद्ध अंकिता लोखंडे जहां बिग बॉस में टूटी और फूटी हुई थी, अब बिग बॉस से निकलने के बाद अंकिता लोखंडे के हाथ एक ऐसी फिल्म लग गई जिसको देखकर बॉलीवुड की बड़ी से बड़ी अभिनेत्रियां दंग रह गई। कटरीना कैफ से लेकर दीपिका पादुकोण जैसी अभिनेत्रियां भी सोचने पर मजबूर हो गई कि अंकिता लोखंडे को इतनी बड़ी फिल्म कैसे मिल गई। बिग बॉस में अपने पति से झगड़ने के बाद अपने रिश्तों को लेकर बार बार रोने धोने वाली अंकिता लोखंडे इस वक्त सुर्खियों में, जहां मुनव्वर फारूकी की दोस्ती और अंकिता लोखंडे और विक्की जैन के बीच हुए झड़प से टीवी सीरियल्स की बेहतरीन अदाकारा अंकिता लोखंडे चर्चा में आ गई थी। वहीं इस बार अंकिता लोखंडे ने एक फिल्म साइन करके सबको हैरान कर दिया। कौन सी फिल्म आ रही है, कैसे अंकिता लोखंडे को इतनी बड़ी फिल्म मिल गई, सब कुछ आपको इस रिपोर्ट में हम बताने वाले हैं, वो भी विस्तार से। बता दें कि controversial reality show Bigg Boss सत्रह खत्म हो चुका है। इस सीजन में नजर आते ही सभी कंटेस्टेंट धीरे धीरे अपनी पुरानी लाइफ में लौट रहे हैं। अंकिता लोखंडे भी हार का गम भूलकर अपने काम में लग गई हैं, लेकिन शो हारने के बाद भी अंकिता लोखंडे के हाथ जैकपॉट लगाए। एक्ट्रेस इस शो में आने से पहले काफी समय से खाली बैठी हुई थी, लेकिन बिग बॉस सत्रह से बाहर आते ही अंकिता लोखंडे के हाथ एक बड़ी फिल्म लग गई जिसका रिलीज डेट सामने आ चुका है। आइए आपको बताते हैं कि अंकिता लोखंडे किस एक्टर के साथ स्क्रीन शेयर कर सकती हैं। टीवी एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे के हाथ से शो बिग बॉस सत्रह की ट्रॉफी निकल चुकी है, लेकिन इसका नुकसान उनके करियर पर नहीं पड़ा। शो से बाहर आते ही अंकिता के पास एक से बढ़कर एक प्रोजेक्ट मिल रहे हैं, जिसका खुलासा खुद अंकिता लोखंडे ने किया है। अंकिता लोखंडे ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर फिल्म वीर सावरकर का टीजर शेयर किया और खुलासा किया कि एक्ट्रेस जल्द ही इस फिल्म में नजर आएंगी। शो के तुरंत बाद एक्ट्रेस को इस फिल्म के लिए मेकर्स ने अप्रोच किया और अंकिता ने भी इस फिल्म के लिए हाँ कर दी। अंकिता लोखंडे इस फिल्म में रणदीप हुड्डा के साथ स्क्रीन शेयर करती नजर आएंगी। बता दें कि रणदीप हुड्डा की यह फिल्म मार्च की बाईस तारीख को रिलीज होने वाली है। हालांकि अंकिता लोखंडे इस फिल्म में क्या रोल निभाने वाली है, इस बात का खुलासा नहीं हुआ। इस फिल्म के जरिए अंकिता लोखंडे एक बार बड़े पर्दे पर वापसी करने को तैयार है। बता दें कि बिग बॉस सत्रह में नजर आई अंकिता लोखंडे ने टीवी इंडस्ट्री में सीरियल पवित्र रिश्ता से डेब्यू किया था, जिसने एक्ट्रेस को स्टार बना दिया। इसके बाद अंकिता ने फिल्मों में कदम रखा। वो कंगना रनौत की फिल्म Manikarnika the queen of Jhansi में नजर आई थी। हालांकि एक्ट्रेस के लिए फिल्म खास कमाल नहीं करती दिखी। इसके अलावा अंकिता लोखंडे फिल्म बागी तीन में भी नजर आई थी।